मुझे लगता था इंजीनियर्स को सिर्फ कोडिंग आनी चाहिए, बट मैं गलत था। आज की वीडियो में मैं कुछ ऐसे पॉइंट बताने वाला हूँ जो आपको बिल्कुल नहीं पता होंगे कि वो आपकी मदद करेंगे लंबा करियर पाने में। आज के सारे पॉइंट एक तरफ और लास्ट का पॉइंट एक तरफ, सो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। पहले पॉइंट पाने से पहले मेरा एक क्वेश्चन है, आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा इसका आंसर। सो मान लेते हैं मैनेजर ने आपको 2 हफ्ते का काम दिया, फिर एक हफ्ते बाद आके एक दिन का और काम दे देता है। अब आप क्या बोलोगे? आप उसको हाँ करोगे या ना करोगे, क्या करोगे? कमेंट लिख के जरूर बताइएगा। अगर मेरे को आंसर सही लगता है तो मैं उसको पिन जरूर करूंगा। तो इस सिचुएशन में मोस्टली इंजीनियर हाँ कर देंगे, वो बोलेंगे यार मैं कर देता हूँ काम को। क्यों? 2 कारण हो सकते हैं। पहला कारण है कि उसको ऐसा लगेगा कि मैनेजर बुरा ना मान जाए या फिर वो ज़्यादा काम ना देने लग जाए आगे जाके। सो बेसिकली यही है, उसको अच्छा लगना चाहिए मैनेजर को, वो बुरा ना मान जाए, ठीक है। अब सेकंड सिनेरियो ये हो सकता है कि उसको इम्प्रेस करने के लिए कि यार मैं ऐसा बंदा हूँ जो ज़्यादा काम डिलीवर करता हूँ, बाकी सबसे अच्छा बंदा हूँ, मैनेजर इंप्रेस हो जाएगा, अगली बार कम काम देगा, ये फलाना ढिकाना, ये सब चीज़ें होती है जो उसको लगता है। पर सारी सिचुएशन पे उसका ही नुकसान है। कैसे, अब जानते हैं। मान लेते हैं आप काम डिलीवर कर देते हो, ठीक है, आपने काम डिलीवर कर दिया। अब क्या आपने अच्छा काम डिलीवर किया है? बताइए। क्या आप कम टाइम में ज़्यादा काम डिलीवर कर रहे हो तो क्या आप अच्छा काम डिलीवर कर पाओगे? नहीं। तो फिर एज अ बग वो आपको वापस आएगा। बग क्या होता है? बेसिकली कुछ भी उसकी वजह से कोई और साइड इफेक्ट हो गया, वो वापस आएगा आपको, फिर आपको वापस उसमें टाइम लगाना पड़ेगा। अभी आपने एक दिन लगाना था, आपने 2 घंटे लगाई है, वापस से बग आएगा, फिर आप टोटल उसको जोड़िए, वो एक दिन से ज़्यादा काम हो जाएगा, ये काम बढ़ जाएगा। और अगर आप डिलीवर नहीं कर पाते हो फिर तो भाई आपका ही नुकसान है। वो मैनेजर बोलेगा यार ये हमेशा हाँ कर देता है फिर भी डिलीवर नहीं कर पाता है, देखो फिर तो और ज़्यादा, मतलब आप इंप्रेस करने के चक्कर में आपने खुद की पर्सनैलिटी बिगाड़ दी है मैनेजर के सामने। तो ऐसा समझिए। तो हमारा पहला पॉइंट यही आता है, मना करना सीखिए। अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोडक्टिविटी खराब होगी या फिर आपका क्वालिटी ऑफ वर्क बेकार होगा, मना कर दीजिए भाई सीधा। मैं ऐसे ही करता हूँ, साफ मना कर देता हूँ। मैं कह देता हूँ, मेरा ऊपर रीज़न के साथ मना करता हूँ, मैं पहले बता देता हूँ। अगर कुछ भी होता है मैं उसको रीज़न के साथ मना करता हूँ कि मैं इतने टाइम में टेस्टिंग नहीं कर पाऊंगा इसकी, मुझे इसकी टेस्टिंग के भी काम चाहिए, टाइम चाहिए सॉरी, तो उसका उतना भी टाइम मुझे दीजिए, तो मैं अभी इसको डिलीवर नहीं कर पाऊंगा। तो ये मैं काफ़ी जूनियर डेवलपर्स को देखता हूँ या फिर सीनियर भी होते हैं, वो मना नहीं कर पाते। प्लीज़ मना करना सीखिए। अब नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा आता है वो स्पेशली आता है जूनियर डेवलपर्स के लिए, जो वो बहुत ज़्यादा करते हैं। जब हम जूनियर्स होते हैं ना, हमें ऐसा लगता है यार हम सबको इंप्रेस करेंगे, तो उसके चक्कर में हम हर बार क्या करते हैं, हम हाँ हाँ ही बोलते रह जाते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं सीनियर ने कोई टॉपिक बोला, वो हमें नहीं आता है, हम तब भी हाँ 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 करते रहेंगे। हम उसको ये नहीं बोलेंगे कि I don't know, मेरे को नहीं पता। हम सोचेंगे कि अगर हमने ये बोल दिया तो अगले को लगेगा कि यार इसको ये टॉपिक नहीं आता, यार इसको इतना छोटा सा टॉपिक नहीं आता। ऐसा नहीं होता है। जो एक अच्छा सीनियर होगा ना, उसको वो इम्प्रेस होगा अगर आप I don't know बोलोगे इंस्टेड ऑफ हाँ हाँ हाँ, ठीक है। सो मान लेते हैं, एक एग्जांपल ले लेते हैं। मैं आपको बोलता हूँ इवेंट लूप इन जावास्क्रिप्ट, मैं पूछता हूँ आपको आता है? अगर आपको नहीं आता है तो फिर भी मोस्टली जूनियर डेवलपर्स को बोलेंगे हाँ हाँ मेरे को आता है आता है। फिर वो पूछूंगा क्या आता है, बताओ क्या होता है, वो बोलेंगे पता नहीं है।
<laughs> सो बेसिकली यही होता है। काफ़ी काफ़ी ज़्यादा जूनियर डेवलपर्स को देखा है, इंप्रेस करने के चक्कर में वो यही करते हैं। वो क्या करते हैं, हमेशा हाँ हाँ बोलते रह जाते हैं, कभी बोलते ही नहीं है कि यार मेरे को नहीं आता है। जब तक तुम बोलोगे नहीं भाई तुमको नहीं आता है, तब तक हमें पता कैसे चलेगा। फिर वो सीनियर्स को गाली देते हैं कि इतने बड़े बड़े भारी भारी भरकम वो वर्ड्स यूज़ करते हैं। और वैसे सीनियर्स भी बहुत ज़्यादा फ्लेक्स करते हैं ऐसे बड़े बड़े टॉपिक यूज़ करके, ऐसे जार्गन्स यूज़ करेंगे, टेक्निकल वर्ड यूज़ करेंगे, तो उनको भी बड़ा मज़ा आता है। तो हाँ, बट एट the end आपके ऊपर ही है, आपको बोलना है यार मेरे को नहीं पता है, मेरे को समझाओ यार ये क्या टॉपिक होता है, मेरे को नहीं पता है, I don't know, इसको बोलना सीखो। और आपको ये बात समझनी होगी, हमें लीडर्स चाहिए। लीडर्स हर चीज़ पे हाँ नहीं बोलते हैं, वो ये भी बोलते हैं मुझे नहीं आता, मैं सीखूंगा। तो आपको ये समझना होगा, आप एज अ लीडर आना चाहते हो, आपको एक एज अ लीडर आना है, तो हमेशा हाँ मत बोलिए, ये भी बोलिए कि I don't know. वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसको चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिसके उनको भी फ़ायदा हो और वो भी ग्रो करें। अब आप सोच रहे होगे यार अगर हाँ नहीं बोले तो बोले क्या। अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा वही आता है कि आपको क्या बोलना चाहिए। नेक्स्ट आता है आस्क गुड क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन पूछिए। आपको लग रहा होगा यार क्वेश्चन का भी कोई टाइप होता है, नहीं। सो बेसिकली मैं आपको समझाता हूँ मैं इससे क्या मतलब है मेरा। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, मान लेते हैं मैंने आपको सर्च बॉक्स बनाने को दिया और मैं कहता हूँ आपको कि यार आपको एक सर्च बॉक्स बनाना है, उसमें एक API call होगी और आपको क्या करना है, अगर मैंने ऋतिक लिखा है तो 5 बार कॉल करानी है। बेसिकली हर एक की स्ट्रोक पे कॉल कराना है, RITIK ऐसे 5 बार कॉल करा दी है। अब आपको पता है कि अप्रोच बहुत बेकार है, पर फिर भी अगर आप हाँ बोल देते हो, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, गलत है भाई। आपको अच्छे क्वेश्चन पूछने हैं, अच्छी चीज़ें पूछनी है। तो अच्छा क्वेश्चन अब यहाँ पे ये होगा, आपको कहना है कि नहीं नहीं ये एक अच्छी अप्रोच नहीं है, इससे हमारी नेटवर्क कॉल बढ़ेगी, तो हमें ये नहीं करना चाहिए। तो फिर ये सीनियर सुनेगा। अब आपके दिमाग में ये होगा यार सीनियर को ऐसे कैसे सुना देंगे हम, वो हमसे ज़्यादा जानता है, ये जानता है। यार अगर आपको सही हो और सीनियर आपका सही है तो ऑब्वियसली वो फीडबैक लेगा। अगर वो अच्छा सीनियर है, अच्छा इंजीनियर है तो वो फीडबैक लेगा। हर एक सीनियर आपका फीडबैक लेगा, हर एक सीनियर फीडबैक के लिए रेडी रहता है। तो हमेशा फीडबैक दीजिए, हमेशा गुड क्वेश्चन पूछिए, अच्छे क्वेश्चन पूछिए। अब एक सिनेरियो इमेजिन करते हैं कि मान लेते हैं आपने एक कोड लिखा और अब आपकी एप्लीकेशन क्रैश हो गई, ठीक है, वो आपके कोड की वजह से हुई। अब सीनियर ने आपका कोड देखा, उसको पता चल गया कि आपकी वजह से हुआ है, तो वो आया, उसने आपको बोला because of you the application got crashed, ठीक है। अब देखो यहाँ मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ because of you, ठीक है, मैं डायरेक्टली आपको बोल रहा हूँ। अब आपको बुरा लगेगा, पक्का बुरा लगेगा, ठीक है, आपको अच्छा नहीं लगेगा। और अगर आप ये किसी को बोलोगे, यही सेम लाइन किसी को रिपीट करोगे, उसको भी बुरा लगेगा। अब इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं बोल देता हूँ because we missed the code that's why the application got crashed. मैंने यू को वी से रिप्लेस कर दिया, कितनी सिनेरियो चेंज हो गया। अब वी हो गया, हम हो गए, अब आई नहीं रहा, यू नहीं रहा, अब हम वी हो गए। सिर्फ एक वर्ड आपको चेंज करना है, आई और यू को वी से चेंज करना है कि हम है, गलती हुई है हमसे हुई है, अच्छा काम किया है हमने किया है। जब भी आप इसको चेंज करोगे फिर देखना आपके कलीग, फाउंडर, जो इतने भी आपके यहाँ एम्प्लॉयज़ है कंपनी में, सारे काम करते हैं, आपको पसंद करने लगेंगे।
क्योंकि आप उनको नहीं बोल रहे हो, आप एज अ कंपनी रिप्रेजेंट कर रहे हो खुद को। आपसे कुछ अच्छा हुआ है, ठीक है, बोल दीजिए कि हाँ मेरे से ये अच्छा हुआ है, पर मोस्टली ट्राई करिए वी का यूज़ करना, हमसे अच्छा हुआ है। कुछ गलती हुई है, आपसे गलती हुई है, किसी और से गलती हुई है, हमसे गलती हुई है, we miss the code, that's why the application got crashed. हमेशा वी का यूज़ करिए, ठीक है। वी का यूज़ करके देखिएगा आपके कलीग्स, आपके एम्प्लॉयज़, एम्प्लॉयज़ क्यों बोल रहा हूँ मैं, आपके कलीग्स कितना पसंद करेंगे आपको। अब आते हैं हमारे लास्ट पॉइंट पे जो आपको सबसे पहले करना है। उस पॉइंट पर आने से पहले प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर दीजिएगा, इससे यूट्यूब इसको रेकमेंड करता है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। सबसे मुश्किल काम पता है क्या होता है? ट्रस्ट जीतना, और आपको यही करना है। अब ट्रस्ट कैसे जीते? आपको सच बोलना है। आपसे काम नहीं हो पाया, आपको आलस आ गया, सच बोलो नहीं हो पाया, आलस आ गया। आपके वजह से कोड फट गया, आपकी वजह से कोई डिप्लॉयमेंट मिक्स हो गई या कुछ हो गया, सच बोलो नहीं हो पाया। आपने काम नहीं किया, सच बोलो भाई मेरे से काम नहीं हो पाया। आपसे कोई गलती हो गई, सच बोलो भाई मेरे से ये गलती हो गई। अब आप सोचेंगे यार सच बोल ले, हमेशा सच कैसे बोल सकते हैं यार, जब तक सच नहीं बोलोगे ना ट्रस्ट बिल्ड नहीं होगा। मैं हमेशा सच बोलता हूँ, हमेशा ट्रस्ट बिल्ड होता है, ऐसे ही होता है। और ये आपके ही फायदे के लिए है। आपको अगर आगे जाके लीव चाहिए, कोई फेवर चाहिए, वो आप पे ट्रस्ट करेंगे क्योंकि उनको आपके ऊपर ट्रस्ट है। और ट्रस्ट पाने का सबसे अच्छा तरीका होता है सच बोलना। हमेशा सच बोलिए, जितना ओपन रह सकते हो उतना ओपन रहिए, हर चीज़ खुलकर बोलिए। बस आपको ट्रस्ट अर्न करना है, ट्रस्ट अर्न कर लिया तो आपको कोई नहीं रोक सकता अपने करियर में ग्रो करने से। आज के लिए इतना ही। सेमीकोलन। वैसे अगर आपको जानना है कि आजकल मोबाइल के ज़माने में फ्रंट इंजीनियर्स की नीड क्या है तो इस वीडियो को जाके देखिएगा। इसमें मैंने 5 साल के एक्सपीरियंस को 5 टॉपिक में डिवाइड करके बताया है।